बहरेपन और श्रवन हानी को रोकने के लिए जागरुकता फैलाने और दुनिया भर में कान और सुनने की देखबाल को बढ़ावा देने के लिए प्रतेग वर्ष 3 मार्च को विश्व श्रवन दिवस मनाया जाता है यह दिन बहरेपन और सुनवाई हानी को रोकने और दुनिया भर में कान और सुनवाई देखवाल को बढ़ावा देने के बारे में जागरुकता बढ़ाया जाता है एक रिपोर्ट के अनुसार दोहसार पचास तक 25 विजदी लोगों में श्रवन विकार होगा भारत में हर साल 27,000 से अधिक बच्चे पहरे पैदा होते हैं विश्व श्रवन दिवस पहली बार साल 2007 में अंतराश्टिय कान देखवाल दिवस द्वारा विश्व भर में मनाया गया था सुन्ने की शम्ता में कमी या बहरापन एक ऐसी स्थिति है जहां व्यक्ति अपनी श्रवन शम्ता अर्था सुन्ने की शम्ता खो देता है यहां रोम अनुवांशिक कार्णों जनम के समय जटेलताओं कुछ संक्रमन रोक कान में लंबे वक्त तक संक्रमन ओटो टॉक्सिक दवाओ के उप्योग और अत्यधिक शोर और उम्र बढ़ने से हो